हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल ग्राम पंचायत की जानकारी में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में आपको ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में संतान जुड़ी संपूर्ण प्रकार की जानकारी मिलेगी। यानी कि संतान कितनी होनी चाहिए, क्या तीसरी संतान का नियम नहीं लागू होता है या लागू होता है। यानी कि ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में अगर उम्मीदवार अपनी संतान को गोद दे देता है, यानी कि अगर उसकी तीन संतानें हैं तो एक संतान को गोद दे देता है, तो क्या वो मान्य है या नहीं है। साथ ही चुनाव जुड़ी यानी कि ग्राम पंचायत चुनाव में उम्मीदवार के ऊपर संतान जुड़ी कौन सा नियम लागू होता है और शैक्षणिक योग्यता कितनी होनी चाहिए, न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए और साथ ही शौचालय होना चाहिए नहीं होना चाहिए। और आपको अन्य जानकारी, आपको तीन प्रकार की अन्य जानकारी भी इसमें मिलेगी, जिसमें चुनाव में कितना खर्च होना चाहिए, आचार जो आचार संहिता लगती है वो क्या लगती है, कि कितने जान आपको रखना चाहिए, आदर्श आचार संहिता कैसे लगती है, साथ ही ईवीएम मशीन को लेकर क्या जवाब आपको सरकार द्वारा मिला है। यानी कि सरपंच चुनाव जुड़ी यानी कि ग्राम पंचायत 2020 में जो चुनाव हो रहा है उससे चुनाव जुड़ी संपूर्ण प्रकार की जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। वीडियो चालू करने से पहले आपको जानकारी बता दूं कि अगर अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल ग्राम ग्राम पंचायत की जानकारी से आप नहीं जुड़े हैं, हमारे यूट्यूब चैनल ग्राम पंचायत की जानकारी से अगर अभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, जिससे आपको ग्राम पंचायत योजना जुड़ी और ग्राम पंचायत चुनाव जुड़ी संपूर्ण प्रकार की जानकारी मिलती रहेगी। आज के वीडियो में आपको बता दूं ग्राम पंचायत सबसे पहले आपको जानकारी बता दूं शैक्षणिक योग्यता को लेकर। तो शैक्षणिक योग्यता कितनी होनी चाहिए, अगर आप ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में सरपंच और वार्ड पंच के उम्मीदवार हैं तो आपकी शैक्षणिक जो योग्यता होती है वो समाप्त कर दी गई है, यानी कि शैक्षणिक योग्यता की कोई ज़रूरत नहीं है, यानी कि आप अनपढ़ हो फिर भी आप ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में चुनाव लड़ सकते हैं। अब आपको बता दें न्यूनतम आयु, यानी कि चुनाव लड़ने के लिए आपकी आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए, तो अगर आप चुनाव लड़ना चाहते हैं तो आपकी न्यूनतम आयु 21 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। अब आपको जो जानकारी, जो तीसरी जानकारी है वो सभी के लिए रो, रोड़ा बना चुकी है, यानी कि परेशानी का सबक बन चुकी है, वो क्या है, तो संतान जुड़ी जानकारी, यानी कि ग्राम पंचायत 2020 में सबसे उम्मीदवारों के लिए सबसे बड़ी परेशानी है तो वो है संतान जुड़ी जानकारी। तो आपको बता दूं कि दो से अधिक जीवित संतान न ही होनी चाहिए, साथ ही गोद दी गई संतान भी गिनी जाएगी। यानी कि ग्राम पंचायत चुनाव 2020 के जो नए नियम बने हैं उसमें आपको बता दूं 2014 में अगर आप चुनाव लड़ रहे थे तो आपके गोद दी गई संतान नहीं गिनी जाएगी, पर अब 2020 के चुनाव में ग्राम पंचायत चुनाव में गोद दी गई संतान गिनी जाएगी। तो अगर आपकी दो संतान से अधिक हैं तो आप चुनाव नहीं लड़ सकते हैं, पर अगर आपकी दो ही संतान हैं तो आप चुनाव लड़ सकते हैं। पर अगर आपकी दो संतान से या अधिक हैं तो वो आपका कौन सा नियम लागू होना चाहिए, तो आपको बता दूं 27 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे के बाद अगर आपकी दो संतान हैं तो आप चुनाव लड़ सकते हैं। अगर उसके बाद अगर आपके अधिक संतान हैं, यानी कि 27 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे से पहले अगर आपकी पाँच संतानें हैं या दस संतानें हैं, इससे कोई मतलब नहीं है। 27 नवंबर उन्नीस सौ के बाद अगर आपकी दो ही संतानें होनी चाहिए, उससे ज़्यादा है तो आप चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। यानी कि 27 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे से पहले आपकी कितनी भी संतानें हैं, उसके बाद अगर एक भी संतान हुई तो वो तीसरी संतान का नियम लागू होगा। अब आपको बता दूं, प्रत्याशी का नाम अगर ग्राम पंचायत की वार्ड में पंचायत सूची में होना अनिवार्य है। यानी कि ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में अगर वो सरपंच और वार्ड पंच का उम्मीदवार है तो उस ग्राम पंचायत के वोटर लिस्ट में उसका नाम होना अनिवार्य है। अब आपको बता दूं पांचवी जानकारी, ये जानकारी भी इंपॉर्टेंट है। तो सरकार द्वारा मानदेय प्राप्त करने वाला व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ सकता है। यानी कि सरकार द्वारा किसी भी लाभ से वो, यानी कि कोई भी सरकार द्वारा लाभ मिल रहा है तो वो ले रहा है तो वो ग्राम पंचायत के चुनाव में भागीदारी नहीं कर पाएगा। अब आपको बता दें छठी बात, तो वो है चुनाव में शौचालय को लेकर। यानी कि ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में सरपंच और वार्ड पंच का उम्मीदवार है और उसके घर पर शौचालय नहीं है तो वो चुनाव नहीं लड़ सकता है। यानी कि ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में सरपंच और वार्ड पंच उम्मीदवार के घर पर शौचालय होना बेहद आवश्यक है। अब आपको बता दें सातवीं जानकारी, आरक्षित सीट हेतु जाति प्रमाण पत्र आवश्यक है। यानी कि जो अगर ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में आरक्षित सीट पर अगर चुनाव लड़ रहा है, यानी कि जनरल को छोड़कर सभी सीटों सीट जो है, यानी कि ओबीसी, एसटी और एससी की जितनी भी सीटें हैं वहां पर आपको जाति प्रमाण पत्र देना आवश्यक है। अब आपको बता दूं अन्य जानकारी, ये जानकारी आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। अगर आप ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में चुनाव में उम्मीदवार है सरपंच या वार्ड पंच के, सबसे पहले आपको जानकारी बता दूं, चुनाव में खर्च की सीमा बढ़ाई दी गई है। यानी कि 2014 से लगाकर अभी तक चुनाव की जो खर्च सीमा थी वो 20,000 थी, पर 2020 के चुनाव में यानी कि ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में जो चुनाव की खर्च की सीमा है वो 50,000 कर दी गई है, जबकि 2014 में 20,000 ही थी। अब आपको बता दूं आचार संहिता को लेकर, तो आचार संहिता का निर्वाचन आयोग में आपको बता दूं तो क्या कहा गया है, तो आचार संहिता लागू हो चुकी है और आचार संहिता लागू होने पर कर्मचारियों के स्थानांतरण, पद की स्थाप जो पद स्थापना होती है, प्रांत प्रतिबिंब यानी कि राजस्थान के ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में सरपंच जुड़ी जानकारी आपको बता दूं उससे पहले जो सरकार के जो हमारे जो अधिकारी हैं या छोटे बड़े जितने भी अधिकारी हैं, आचार संहिता लगने के बाद ना ही उनका स्थानांतरण होगा ना ही उनका प्रमोशन होगा। यानी कि जो निर्वाचन आयोग के द्वारा कहा गया कि जो आचार संहिता लग जाती है उसके बाद किसी प्रकार का फेरबदल नहीं किया जाएगा। अब आपको और जानकारी बता दूं ईवीएम मशीन को लेकर, तो पहले क्या था कि ईवीएम मशीन ग्राम पंचायत चुनाव में इस्तेमाल नहीं किया जाता है था, पर अभी के चुनाव में 2020 के चुनाव में सरपंच चुनाव के लिए ईवीएम मशीन का उपयोग किया जाएगा। इसलिए आपको और एक जानकारी बता दूं कि ग्राम पंचायत चुनाव 2020 में सरपंच और वार्ड पंच उम्मीदवार के लिए जो फॉर्म भरे जाते थे, तो कल अगर चुनाव हो रहा है तो आज उसके लिए फॉर्म भरे जाते थे, यानी कि कल चुनाव होने वाला है तो आज एक दिन पहले चुनाव के लिए फॉर्म भरे जाते थे। पर अब ईवीएम मशीन को लेकर है तो चुनाव में सरपंच और वार्ड पंच के उम्मीदवार को लेकर जो भी हमारे उम्मीदवार हैं उनका फॉर्म सात दिन पहले भरा जाएगा। तो ये जानकारी आपको मिली। और आपको सबसे पहले बता दूं, अगर इस वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।